सब पार्ट टू बना रहे हैं, सब Blockbuster पे Blockbuster दे रहे हैं, चाहे Gadar 2 हो, चाहे आप ओ एम जी टू देखो, हाउसफुल फाइव आने वाली है उसको देख सकते हो, टाइगर थ्री। तो भाई Ajay Devgn क्यों पीछे रहे? यस दोस्तों, यहाँ पे एक अपडेट देखने को मिल रही है कि रेड टू तो आने वाली वो आपको पता है, लेकिन देयर इज़ हाई चांसेस कि जो मूवी अभी कुछ दिनों में हमने सोचा था कि धमाल का जो चौथा पार्ट है वो लगभग स्किप हुआ था, मतलब वो नहीं आएगी ऐसा लगा था। तो Ajay Devgn अब धमाल के उस चौथे पार्ट के भी बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। ये एक अपडेट आपको कोई भी नहीं देगा, मैं ऑफिशियल अपडेट दे रहा हूँ आपको। सन ऑफ सरदार टू कंसिडरेशन में है उनके, ओके। ये एक है, मतलब आप ये समझ लो कि जो बड़े एक्टर्स है वो आपको पार्ट वन पार्ट टू में ही दिखते रहेंगे। अब ये क्लियर है। सिंघम एक पार्ट थर्ड है वैसे भी, Singham Again भोला रिटर्न्स का चांस वापस बनने लगा है, भोला टू आएगी, अभिषेक बच्चन है उसमें मुख्य भूमिका में, आ, विलन है वो। और आ, वैसे भी क्योंकि औरों में कहाँ दम था हो या फिर वो आज़ाद करके फिल्म है उसका उतना कोई बजट नहीं है, Ajay Devgn का काम कम है, वो वश करके जो फिल्म है उसको बाजू रखो। मेन जो मूवीज़ Ajay Devgn की है, there is high chances Raid two, son of Sardaar two. Dhamaal के बारे में थोड़ा सा श्योरिटी कम है, उतनी कंफर्म नहीं है, पर Singham Again तो आपको पता ही है, और गोलमाल फाइव। यस दोस्तों, इन प्रोजेक्ट पे वर्क होने वाला है। maidaan के बारे में जब उनको पूछा था अभी रिसेंटली, तो वो थोड़े से गुस्सा भी दिखे थे और उन्होंने उस पर कुछ भी अब कुछ भी नहीं बोला, डायरेक्टली नो नेक्स्ट क्वेश्चन इस बात पे तक वो आए हैं, ऐसा सुना है। I mean this is reports. अब रिपोर्ट्स में कितना सही कितना नहीं वो समझ में नहीं आता है, पर रिपोर्ट सही भी होते हैं भाई, वो गुस्सा हो भी सकते हैं क्योंकि जिस तरीके से ये maidaan के लोगों ने, ये boneykapoor वगैरह ने उनके साथ ट्रीटमेंट की है, मुझे नहीं लगता है भाई कि, मैं तो बोल रहा हूँ ओपनली Ajay Devgn ने इन लोगों का गेम करना चाहिए, boneykapoor वगैरह का, कि भाई इनको कोई भी बड़ा एक्टर इनके फिल्मों में इसके बाद काम ही ना करे। अगर ये maidaan टाइम पे नहीं रिलीज़ होती है तो कब होगी, आप कौन सा टाइम मुझे भी नहीं पता, क्योंकि कोई अपडेट ही नहीं है भाई। तो रोज़ लोग फेकूगिरी कर रहे हैं, यार ट्रेलर रिलीज डेट आ गई, ये आ गया वो आ गया, अरे कहाँ आया यार कुछ भी। Singham Again का भी अपडेट आपको मैं सीधा बोल रहा हूँ, अक्टूबर में आपको अलग-अलग अपडेट्स आना शुरू हो जाएंगे। अक्टूबर से सिंघम की बात बोल रहा हूँ, रोज़ आएगी नई अपडेट, कभी सॉन्ग की आएगी, कभी किसी का काम, कुछ सीन्स अगर लीक हो जाते हैं। और सिंघम को एक मौका है भाई, सिंघम अगर इसके भी साथ रिलीज़ होने दो, क्या बोलते हैं, किसी क्लैश के साथ रिलीज़ होने दो, हाँ गदर थ्री ना हो तो सही है, नहीं नहीं गदर थ्री के साथ नहीं होगी, टेंशन ना लो, गदर थ्री को थोड़ा टाइम लगेगा बनने में। तो अगले साल इंडिपेंडेंस डे पे हाँ गदर सामने रहेगी ना भाई, तो मैं नहीं बोलूँगा सिंघम को कुछ भी, क्योंकि भाई वो सनी पाजी के सामने कोई नहीं टिकेगा, जवान भाग गया पता है ना। हाँ तो, तो मैं सीधी बात बोल रहा हूँ, अगर Singham Again के साथ बाकी कोई भी रिलीज़ होए ना भाई चल जाएगा, मैं सीधा बोल रहा हूँ, क्योंकि अब Singham Again में स्क्रिप्ट वही है जो लोगों को चाहिए। पाकिस्तान पीटेगा, मतलब ऐसा बहुत पेला जाने वाला है पाकिस्तान को, तो, तो भाई Ajay Devgn सही टाइम पे ला रहे यार। मैं चाहता हूँ कि फिफ्टींथ अगस्त नहीं, सेम ऐसा ग्यारह अगस्त करना चाहिए, और चाहे क्लैश तो क्लैश में आ जाए भाई। देखो जो मूवी एकदम बाप लेवल बनती है ना, उसको क्लैश से कुछ नहीं फर्क पड़ता, ये दिख गया ना आपको गदर टू के बारे में। हाँ अगर भाई सोलो रिलीज होती ना, मैं सीधा बोल रहा हूँ यार, भारत में हज़ार करोड़ नेट कलेक्शन कर देती गदर, सच बोल रहा हूँ भाई। सोलो रिलीज होती उसको अगर पाँच हज़ार स्क्रीन वगैरह मिल जाते ना, काम हो जाता भाई, पाँच हज़ार छः हज़ार। बाहू ये अपना आदि पुरुष को मिले थे ना छः हज़ार तीन सौ स्क्रीन्स, वैसा छः हज़ार तीन सौ स्क्रीन्स मिलते ना इसको, ये भारत में नेट कलेक्शन हज़ार करोड़ कर देता है हिंदी में यार। तो देखते हैं, चलो सिंघम से मुझे बहुत उम्मीदें हैं। और Ajay Devgn ने ना अब एक ये छोटी फिल्मों को छोड़ देना चाहिए, आ, मतलब भले वो औरों में कहा दम था वगैरह, क्योंकि क्या है ना अब आप यही करो यार, जैसे फॉर एग्जांपल दे दे प्यार दे टू हो, ये अपना धमाल हो, गोलमाल फाइव हो, सिंघम फोर, सिंघम थ्री हो, हाँ चलो सिंघम फोर हो आगे, आ, ये, ये एक अच्छा निंजा टेक्निक है भाई। और सिर्फ निंजा टेक्निक नहीं है, हर मूवी Blockbuster जाने का टेक्निक है भाई ये, मैं सीधा बोल रहा हूँ। जो लोग बोल रहे हैं ना बॉलीवुड कमबैक नहीं करेगा, ऐसे तो भाई कंटी तगड़ा कमबैक करेगा, ओके, इसलिए बोल रहा हूँ। पर ये कुछ एफर्ट्स करके कुछ नया करने की कोशिश करने से अच्छा है, या फिर रीमेक लाने के से अच्छा है। हाँ दृश्यम थ्री कैसे भूल गया मैं, दृश्यम थ्री भी आने वाली है, ओके। तो ये जितना हो सके भाई मेरी तरफ से मैंने अपडेट देने की कोशिश की है, ऑफिशियल अपडेट है, इसमें से कोई भी फेंकूगिरी नहीं है। हाँ सिर्फ एक बात पे मुझे थोड़ा सा डाउट है, धमाल के पार्ट को लेके कंफर्म मत समझना। In fact son of Sardaar two को भी कंफर्म समझो, रेड टू तो है ही कंफर्म, पर धमाल को लेके ना वो डायरेक्टर से जो बातचीत हुई ना उसमें Ajay Devgn स्टोरी को लेके नहीं है उतना हैप्पी, ऐसा सुना है। अभी देखते हैं क्या होता है।